हम शरीर नहीं हैं। अगर यह स्वभाव, यह प्रकृति शरीर की है, जब तक मनुष्य की देह बुद्धि है, जब तक मनुष्य अपने शरीर को मैं मानता है, मैं शरीर हूं, देह बुद्धि है, तब तक वह आगे बढ़ने में समर्थ नहीं है। जब देह बुद्धि का त्याग करके आत्मबुद्धि, जीव बुद्धि प्राप्त होगी, आत्मबुद्धि प्राप्त होगी, मैं एक जीव हूं, मैं एक आत्मा हूं, जब इसका उत्थान होगा तो ईश्वर बुद्धि प्राप्त होती है। ममैवांशो जीव लोके जीवभूता सनातना, यह बुद्धि जब प्राप्त हो जाती है तो जिस प्रकार अभी आपका एकात्म भाव शरीर से है, वही एकात्म भाव ईश्वर से हो जाता है, तो यह कर्मों का बंधन टूटता है, क्योंकि आप देह नहीं हो, संपूर्ण प्राणी जीव है, आत्मा है, ईश्वर के अंश हैं। जरा गौर करिए, देह क्या है? देह तीन प्रकार की होती है, स्थूल, सूक्ष्म और अन्नमय कोश। देहोयमन्न भवनोन्नमयस्तु कोशाश्चान्नेन जीवतु विनश्यति तद्विहीना। त्वक्चर्म मासि रुधिरास्त पुरीष राशिर्नायं स्वयं भवतु मर्हति नेत्य शुद्धा। देह, यह शरीर देह अन्न का भवन है, घर है। देहो यमन्न भवनोन्नमयस्तु कोश, अन्न के कोश हैं इसमें। मयस्तु कोश चान्नेन जीवतु विनश्यति तद विहीना। अन्न के कारण यह जीवित है, यदि अन्न ना मिल जाए तो विनश्यति तद विहीना, अन्न ना मिल जाए तो विनाश हो जाएगा इसका, नष्ट हो जाएगा शरीर। त्वक चर्म मांस रुधिरास्त पुरीष राशिर नायम स्वयं भवतो मर्हति नित्य शुद्धा। त्वक चर्म मांस रुधिरास्त पुरीष राशि, त्वचा चर्म मांस रुधिर अस्थि इत्यादि इसमें भरा पड़ा है, जिससे यह शरीर की रचना हुई है। भला यह आत्मा कैसे हो सकता है? यह जीव कैसे हो सकता है? यह स्वयं आप नहीं हो सकते ना। शरीर जड़ है, आप चेतन है। पूर्व जने रधिमृतेरपि नायमस्ति, पूर्व जने रधिमृतेरपि नायमस्ति, जात क्षण क्षण गुणो नियत स्वभाव, नैको जडस्य घटवत् परिदृश्यमान, स्वात्मा भवतु स्वात्मा कथम भवतु भाव विकार वेत्ता।
पूर्व जने रदि मृते रपिनायमस्ति, पूर्व जने रदि मृते रपिनायमस्ति। पूर्व में जन्म के पूर्व में आप कौन थे, कहाँ थे? पूर्व जने रदि मृदे रपिनायमस्ति, मृते रपि, मरने के बाद आप कहाँ जाएंगे? शरीर जाएगा साथ में? नहीं जाएगा, अर्थात तो आप शरीर नहीं हो। जातक क्षण क्षण गुणो नियत स्वभाव, जातक क्षण क्षण गुणो नियत स्वभाव। यह जातक यानी जीव क्षणिक शरीर में आकर के और शरीर के गुणों को ग्रहण करके शरीर मानने लग जाता। नैको जटस्य घटवत परिदृश्यमानः स्वात्मा भवतु कथम भाव विकार वेत्वा। जिस प्रकार सूर्य की किरणें हजार घड़ों पर पड़ती हैं और सभी घड़ों पर सूर्य दिख का प्रतिबिंब दिखाई देता है, उसी प्रकार संपूर्ण भूत प्राणियों में ईश्वर दिखाई देते हैं। अर्थात तो आप ईश्वर के अंश हैं। ईश्वर अंश जीव अविनाशी, चेतन अमल सहज सुख राशि। उस ईश्वर के अंश हैं, देह नहीं है। जब देह नहीं है तो देह के अंग हैं क्या? प्रकृति के अंग। स्वभाव देह का है, प्रकृति देह की है, शरीर की है, जीव का स्वभाव नहीं है, आत्मा का स्वभाव नहीं है।